तो अभी फाइनली टेम हो गया है बजी गया बारह और एक दो सोड वीडियो ही डाली हूँ और थोड़ा सा सुवा से मोड अच्छा नहीं था कल से ही क्यूंकि इन से बात नहीं हो पाया था इस वज़ा से थोड़ा सा टेंसन हो जाता है जो बाहर में है जाहर जो भौज में है उनको परिवार वाले को पता हो गा कि जब बाहर में रहते हैं बात नहीं होता तो कितना टेंसन हो जाता है तो फाइनली मुझे बहुत टेंसन हो गया था क्योंकि कल परसो रात से ही बात नहीं हो था और कल मने बूध को रात से बात ही हुआ था कल पूरा दिन पूरा रात गुरु बार को भी बात नहीं हुआ आज फाइनली अभी जाके साड़ी गारा बजे फोन आया ओवी खाना लेने के लिए आये थे फिन बाप्रसर्टिव्टी ही जाना था जंगल में तो फाइनली इनसे थोड़ सा बात हुआ तो मोड अच्छा हुआ है और बस अभी हम बैठें इस रूम में इस रूम में मटर और आलू है सब डाल के सब्जी आलू वो भी मटर और दाल चावल अभी नहीं बनाई हूँ क्योंकि एक बज़े फिम बाबू को लाने जाओंगी तो मैं सुची चलिए थोड़ा सफने वीडियो बनाती हूँ उसके आफलोप से बाते करके उसके बाद फिल मत्सूबा स मन नहीं कर रहा था तो फाइनली बात हुआ तो मैं सोची चलिए वीडियो बनाती हूँ और अभी मैं खाना बनाओंगी और आज दूप अच्छा है लग रहा है दूप क्योंकि आज मतलब हावा नहीं चल रहे हावा चलता है तो जादा वहावा चलने वज़े से ठर्दी ज ब्लैक कलर का मैं सीयल सूट बहुत कम पहनती हूँ दो चार ही मेरे पास सीयल सूट है वाकि सारा रेडी मेट ही पहानती हूँ कूलती हूँ पटियाला हो जो भी हो पला जो सारा रेडी मेट ही पहानती हूँ मैं बहुत कम सिलवाती हूँ सूट इसलिए ये पहानी हूँ ब् आ रही हूं खाना और फिर मैं आप लोग से करती हूं पात मेरा खाना हो गया है तैयार और देखिए यह खाना है पराठा गुजिया अलोग फोगोवी और माटर का सब्जी बैगं टमाटर का भरता और साथ मेठा में गाजड का हलुआ तो कैसा लग रहा है आप लोग को है तो चली वीडियो को आइंड करती हूं और कर वीडियो ब्लॉग बनाओंगी कर दो किसा रहेगा तो क्या करेंगी क्या बनाओंगी क्या खांगी और फिर सोच रही है तो चली कल को बाते हैं गुट नाइट